तो आपने करना क्या है आँखे बंद करनी है गुरु मंत्र भगवान के वो शब्द जो गुरु ने प्रैक्टिकली करके देखे हो उसे कहते है गुरु मंत्र या नाम शब्द या कल्मा या मैथड़ों मेटेशन वो ले ध्यान को यहां लगाएं और फिर अभ्यास करें पहले जीबा से फिर ख्यालों से अगर आपका ध्यान भटकर आए एकांध में जाएए बंद कमरा कीजिए और उसमें थोड़ा सा बोल के उंची आवाज में जाब कीजिए इससे क्या होगा जब आप जीबा से करते हैं तो दिमाग और जीबा जब आप ध्यान से करते हैं सिर्फ दिमाग लेकर जब बोल के करेंगे तो आपकी सारी ग्यानिंदरियां बिजी हो जाएंगे आपकी बोलने की शक्ति सुनने की शक्ति देखने की शक्ति सुंगने की शक्ति स्पर्स क्योंकि जीवां से बोल रहे हैं तो स्पर्श हो रहा है आप हाथ जोड़े हैं तो उस पर शोरा है तो इस तरह दिमाग सुन रहा है तो सारी शक्तियों को जब आप एक ही शब्द सुनाएंगे तो आखिर उनको हार मानके बाकी तरफ से ध्यान हटाके यहां ध्यान लगाना पड़ेगा और यही मेडिटेशन है जो भगवान तक लेके जाता है